हेलो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं स्टोरी the child, जो लिखी गई है बाय munshipremchand। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये स्टोरी बेस्ड है सिंबल ऑफ लव पे। तो हमारी स्टोरी के मेन कैरेक्टर हैं गंगू और हमारी स्टोरी के नरेटर हैं एक घर के मालिक। गंगू नरेटर के घर में सर्वेंट का काम करता था और वो एक ब्राह्मण था। नरेटर बड़े ही शांत स्वभाव का इंसान था। नरेटर के घर बहुत सारे सर्वेंट थे, लेकिन नरेटर अपने छोटे मोटे काम बिना किसी सर्वेंट की हेल्प के ही कर लिया करते थे। नरेटर के घर में गंगू के अलावा और भी बहुत सारे नौकर थे, लेकिन गंगू उन सबसे थोड़ा अलग था। गंगू बड़ा ही आलसी और लापरवाह इंसान था। वो अपने आप को ब्राह्मण बोलता था, लेकिन असल में वो ब्राह्मण कल्चर की किसी भी बात को फॉलो नहीं करता था। एक दिन गंगू नरेटर के कमरे में उनसे बात करने गया, लेकिन वो नरेटर से बात करते हुए थोड़ा हिचकिचा रहा था। और नरेटर ने जब गंगू को ऐसे बात करते हुए देखा तो उन्हें ऐसा लगा कि गंगू जैसे उनसे कुछ पैसे मांगने आया हो या फिर वो उनसे किसी और नौकर की शिकायत करने आया हो। लेकिन दरअसल गंगू नरेटर से कुछ और ही कहने आया था। गंगू ने नरेटर से कहा कि आज से वो नरेटर के घर काम नहीं करेगा और वो नरेटर के घर से हमेशा के लिए काम छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि वो गोमती नाम की लड़की से शादी करने वाला था। नरेटर ने गोमती का नाम सुनते ही कहा, गंगू, क्या ये वही गोमती है जो पहले भी तीन बार शादी कर चुकी है? गंगू ने इस बात का जवाब देते हुए कहा, जी हाँ, ये वही गोमती है। असल में गोमती देवी की पहले भी तीन बार शादी हो चुकी थी। वो अपने तीनों हस्बैंड को छोड़कर भाग गई थी और अब वो वापस अपने पुराने मोहल्ले में रहने के लिए आ गई थी। लेकिन आसपास के मोहल्ले वाले गोमती को ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं करते थे। वो उसको बहुत ही लो करेक्टर की लेडी मानते थे। लेकिन गंगू का इन सब बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं था। उसके मन में गोमती को लेकर हमेशा बड़ी इज्जत थी। नरेटर ने गंगू को गोमती से दूर रहने को कहा। नरेटर ने गंगू को बहुत समझाया कि वो गोमती से मैरिज ना करे, लेकिन गंगू ने नरेटर की एक बात भी नहीं मानी। उसने अपनी सर्वेंट की जॉब छोड़ दी और फाइनली जाकर गोमती से मैरिज कर ली।
नरेटर को लग रहा था कि गोमती और गंगू बहुत जल्द अलग हो जाएंगे, लेकिन असल में वो लोग शादी के बाद हैप्पीली रहने लगे। नरेटर के पास से नौकरी छोड़ने के बाद गंगू बाज़ार में एक ठेला लगाने लगा। सब कुछ बढ़िया चल रहा था कि एक दिन अचानक से गोमती गंगू को छोड़कर कहीं चली गई और उसी दिन नरेटर गंगू से बाज़ार में मिले और तब गंगू ने नरेटर को गोमती के गायब होने की खबर दी। और खबर सुनने के बाद नरेटर मन ही मन सोचने लगे कि मैंने तो इसे पहले ही कहा था कि तुम मुझसे शादी मत करो, अब देख लो क्या हो गया। गंगू इस बात से बहुत ही ज़्यादा परेशान था, लेकिन उसे गोमती पर अभी भी पूरा भरोसा था। इस बात के बाद नरेटर किसी काम से नैनीताल चले गए और एक महीने बाद वापस आए। जब वो एक महीने बाद वापस आए तो गंगू उनसे मिलने के लिए उनके घर गया और जब वो नरेटर से मिलने उनके घर गया तब उसके हाथ में एक छोटा सा बेबी भी था। उसी वक्त उसने नरेटर को बताया कि उसे उसकी वाइफ गोमती वापस मिल गई है। उसने नरेटर को गोमती के भाग जाने का रीज़न बताया। उसने नरेटर से कहा कि गोमती घर से इसलिए भाग गई थी क्योंकि वो माँ बनने वाली थी, लेकिन गंगू उसके होने वाले बच्चे का फादर नहीं था। दरअसल गोमती ने जिस बेबी को जन्म दिया वो बेबी उसके पिछले हस्बैंड को बिलोंग करता था, ना कि गंगू को। तो राइटर ने इस बात पर गंगू को कहा कि तुमने उसकी ये बात कैसे मान ली, तुमने ये सब कैसे एक्सेप्ट कर लिया। तो गंगू ने नरेटर से कहा कि ये बच्चा गॉड की तरफ से मुझे एक गिफ्ट है, मैंने यही समझकर ये सब एक्सेप्ट कर लिया और गोमती पर मेरा शुरू से ही पूरा भरोसा था, उसे मैं जैसे तैसे मनाकर वापस ले आया। गंगू की ये बात सुनकर नरेटर भी बहुत ज़्यादा खुश हो गए और उसकी तारीफ़ करने लगे और उस छोटे बच्चे को गोद में देखकर बड़े प्यार से उसे आशीर्वाद देने लगे। सो ये थी हमारी पूरी स्टोरी the child. Video अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए thank you.